हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung galaxy A15 Android mobile phone में आप जब भी अपने फ़ोन से ना कॉल पे बात करते हैं तो कॉल पे बात करते समय आवाज़ जो है नहीं जाती है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले करना क्या है, आपके फ़ोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, ये गूगल फाइल का ऐप होता है, इसे आपको ओपन करना है, ठीक है। ये आपको है ना इस पेज में ना सबसे नीचे ये तीन ऑप्शन होते हैं, तीन में से आपको बीच वाला ये ऑप्शन आपको टैप करना है ब्राउज का, ठीक है। आपका इस तरीके से पेज आता है, इसमें आपको ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले इस पेज में ना सबसे ऊपर सिस्टम ऐप पे टैप करना है। आपको इस पेज में नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम का। एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक सामने 3 डॉट का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस पेज में ना ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये पेज आएगा एंड्रॉइड सिस्टम का ऐप इन्फो का पेज। इसमें आपको नीचे की साइड स्टोरेज पे टैप करना है, इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है, यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में आपको सॉफ्टवेयर लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। आपको जो है इस वाले पेज में डाउनलोड एंड इंस्टॉल का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको जो है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या फिर डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का नीचे की साइड में जो माइक होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, मोबाइल फोन के माइक्रोफोन में ना थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण आवाज नहीं जाती है, ठीक है ना। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर ही सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड में फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है ना सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।